आज हम बनाएंगे white forest cake की recipe इसे हम बनाएंगे कड़ाई में वो भी बेनाणडा के तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिसना करें क्योंकि ये white forest cake की recipe मैंने बहुत आसान तरीके से बताई है और step by step है आपको बनाने में बिल्कुल आसानी रहेगी और आपको ये cake की recipe बहुत easy बूले और यह केक इतना सॉफ्ट बनता है कि मुह में जाते ही घुल जाता है तो फिर देर किस बात की स्टार्ट करते हैं वाइट फॉरेस्ट केक बनाना के लिए हम सबसे पहले इसका स्पॉंज रेडी करेंगे तो हम एक बरतर में डाल देते हैं एक कब गुन-गुना दूद हमें या पर दूद जो है हलका सा गरम लेना है इसमें हम डाल देते हैं विनेगर तो यह वाइट विनेगर है एकदम प्लेन वाला आधा बड़ा चमच विनेगर इस्तमाल करेंगे कोई भी फ्लेवर वाला विनेगर नहीं डाले एकदम प्लेन वाला वाइट विनेगर डाले बिनेगर दालने के बाद हम इसको हलका सा मिक्स कर दिया है और इसे 5 मिनिट के लिए हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं ताकि यह बटर मिल्क में कनवर्ट हो जाए और जब पांच मिनट हो जाएंगे उसके बाद हमें इसमें बागी की चीज़ा एड़ करनी है तो हम इसमें डाल देते हैं वन थर्ड कप अन फ्लेवर्ड ओयल यानि बिना किसी स्मेल का तेल इस्तमाल करें जिसमें कोई भी फ्लेवर ना हो इसमेल ना हो वह वाला तेल इस्तम करते हैं इसे मैंने मिक्सी में पीस लिया है चीनी हमने आधा कब इस्तमाल कि ये तो जितना हम केक बना रहे हैं चीनी का मेजरमेंट एक दम पर्फेक्ट है हमने चीनी को अच्छे से मिक्स कर दिया है यह देखे apprendre चीनी भी हमें एक दम फाथ स्शाना है फिर हम इसमें डाल यहां पर हम टोटल एक कप मैदर डालेंगे अब केक बनाने के लिए आप मैजरिंग कप और स्पून कहीं इसी के साथ डाल देते हैं बेकिंग पौडर एक चोटा चमज और आदा चोटा चमज डाल देंगे बेकिंग सोडा दोनों का इस्तमाल करेंगे हम यहां पर अब इन ती बेकिंग पौडर सोडा तो डालाई है अब इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे आपको इसे को तब तक मिक्स कर देना है जब तक पूरी तरह से स्मूध नहीं हो जाता इसका टेक्शर पूरी तरह से स्मूध हो जाना चाहिए तब तक आप इसे एक ही डिरेक्शन में मिक्स क तो परने वाली है क्योंकि इसमें अल्रेडी हमने दूद पहले ही डाल दिया है और आप देख सकते हैं बैटर की जो कजिस्टेंसी वो भी एकदम सही आ गई है और बैटर हमाने स्मूध हो गया है बैटर को बेक करने के लिए हमें चाहिए हो गए केक्टीन तो हमने केक्टीन जो कि अल्मूनियम का है आप चाहिए तो स्टील का फ्लैट टिफिन इस्तमाल कर सकते हैं इसे हमने हलका सा ओईल डालकर अच्छे से ग्रीस कर दिया है ताकि यह जो केक्टीन है अच्छे से चिकना हो जाए कि नारों पर भी अप्लाई कर दें ओईल को फिर हम इस पे बटर बटर पेपर नहीं है तो इसकी जगे पर आप सूखा मैदा छिडग दें उससे भी केक आसानी से बाहर आजाता है या फिर अगर आपके पास बटर पेपर है तो वह लगा दें बटर पेपर लगाने के बाद और इसको हमने ग्रीस कर दिया फिर से और यह जो बैटर है वह प और बड़ा सा बरतन इस्तमाल करें कढ़ाई के जगा पे आप कोई और बरतन भी ले सकते हैं और इसे 10 मिनिट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छे से गरम होने देंगे कढ़ाई जब अच्छे से गरम हो जाएगी फिर हम इसमें केक वाला बरतन रख देंगे बिल्कुल स्टै से जब चोड़ होगे हैं और वैसे बी एक ग्लास का लीड था तो मुझे बाहर से दिखाई दे रहा था कि केक इतना बेक हुआ है लेकिन आपको केक को बार-बार खोल कर नहीं देखना है हम इसे सेंटर से चेक लेते हैं टूद्पिक डाल कर या और नाइफ डाल कर आप दे किनारों को इस तरह से स्क्रेच कर दे ताकि ये अलग हो जाए फिर हम इसे उल्टा कर देते हैं ताकि ये केक जो है बाहर आ जाए केक ठंडा होने के बाद आसानी से बाहर आ जाता है फिर हम इसका बटर पेपर रिमूफ कर देते हैं ये देखिए बटर पेपर भी बहुत आसा केया को में करने में प्रॉब्लम हो तो आप इस पर डाइरेक्ट क्रीम को लगा सकते हैं कटना करें यह देखिए मैंने इसको उबरा वा इससे जा लगता है वाल इसको सॉफ्ट बनाए केक हमारा मिस कर लेते हैं आप चाहें तो इसको तीन बिल्कुल तयार हो गया है तो यह देखिए हमारे जो केक है कितना ज्छादा सौफ्ट बना है तो दो हिस्सो में अलग लग हो गया है अब इसकी बाकी जो प्रिपरेशन है वो र Schritt कर ले आप लेते हैं वो भी इस्तमाल कर सकते हैं। तो आप एक पीलर की मदद से चॉकलेट को पील कर लें। उससे क्या होगा जो चॉकलेट की शेविंग्स हैं वो आ जाएंगी। जिसे हम केक के ओपर डेकॉरेट करेंगे। वाइट फॉरेस्ट केक बनाने के लिए आपको वाइट चॉकलेट ही इस्तमाल करनी है। और यहाँ पे मैंने चॉकलेट को अच्छे से पील कर लिया हैं और काफी सारी शेविंग्स आ गई हैं ये देखिए। तो हमारी जो चौकलेट है तैयार है कि एक पर सजाने के लिए इसे हम फ्रिज में रख देते हैं क्योंकि ये बहुत ही छोटी-छोटी चंक्स में हमने उनको निकाल दिया है नहीं तो अगर आप बाहर छोड़ते हैं तो ये मेल्ट होने लगेगी आप इसे फ्रिज में रख द अंदर हो जाता है तो इसे लगातार हम बीट कर लेते हैं जब तक ये स्टिफ नहीं हो जाता इसकी पीक्स नहीं बन जाती तब तक आपको इसको बीट करना है आप देख सकते हैं मैंने इसे कुंटिनसली बीट किया है हार्डली ये तीन मिनिट में बीट हो गया है ये देख प्रेय ले लेंगे या प्लेट ले ले लेंगे और इसने हलकी सही हमने विप्क्रिम ढाल दी और पर इस पे स्पॉंज रख देंगे ताकि तक कि शुगर शिरफ चीनी और पानी lien के घूल को तो पे पोर कर दें। उससे आपका जो स्पॉंज है वो मिठा भी हो जाएगा अच्छे से और यह बहुत ही सॉफ्टर स्पॉंजी भी हो जाएगा। अगर आप इसे एक्स्ट्रा मिठा नहीं करना चाते हैं तो सिर्फ पानी भी डाल सकते हैं। तो मैंने इसे पाइपिन बैग में भड़ लिया है ताकि यह एक्वल लग जाए अच्छे से और जब विप क्रीम लग गई है अंदर तो हम इसके ओपर यह लगा देते हैं दूसरा वाला सेकंड बेस। तो बीच में क्रीम लगाने के बाद हमने इस पे सेकंड बेस भी रग दिया है इसके ओपर भी हम डाल देते हैं शुगर सिरफ अगर आप चाहें तो शुगर सिरफ ना डालें आप डारिक भी क्रीम को लगा सकते हैं बस हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो हमारा केक है वो सु करने के बाद आपको इस तरह से्ट कर लेंगे है तो उपर से हम इसे लेवल कर देते हैं क्रिम आक लिए क्रीम Meaning करने लेए क्रिम जवसे क्रीम कंशी हैं हमें कर देनी है क्रीम के चॉक利व सबसे चांत ऑस बत गाई है जितनी भी किनारों पर ये एक्स्ट्रा क्रीम दिखाई दे रहे हैं इसे हम एक टिशू पेपर की मदद से साफ कर देते हैं आप इसे तुरंती साफ कर दें नहीं तो जब ये सूख जाएगी तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है क्लीन करने में क्रीम को हमने अच्छे से क्लीन कर दिया है आसपास से अब हम इसके ओपर चॉकलेट डालेंगे तो यह जो हमारी चॉकलेट है अच्छे से तयार होगी है मैंने इसे फ्रिज में रखा था आप देख सकते हैं यह लग लग है और बहुत अच्छे से खिली-खिली है अगर आप इसे बाहर छोड़ देते हैं तो यह थोड़ी सी जो है वैट हो जाती है तो टॉप पे हम इस तरह से चॉकलेट को बिखेर देते हैं पूरी तरह से तो एक मोटी सी लेयर बिछा देंगी टॉप पर आप चाहें तो चॉकलेट को skip कर सकते हैं सिर्फ आप इसे विप क्रिम से भी ready कर सकते हैं लेकिन चॉकलेट के वज़े से बहुत एच्छा टेस्ट आता है इस केक में, या फिर चॉकलेट को आप मेल्ट करकी भी डाल सकते हैं, जैसे आपको पसंद है, किनारों पर भी हम जो है चॉकलेट को लगा देते हैं, किनारों पर मैंने जादर नहीं लगाया है, और बाद में चॉकलेट को क्लीन कर लें जो भी आसपास गिरे अब हम इसके ओपर डिजाइनिंग दे देते हैं बस जो हमारा केक है अलमूस्ट रेडी हो गया है बस यहाँ पर थोड़ी सी से डिजाइनिंग दे देंगे मैंने यहाँ पर यह स्टार नोजिल लिया है जिसे मैंने पाइप इन बैग में डाल कर क्रीम डाल दी है और इस पर हम इस डिजाइन देते हैं फ्लॉवर वाला बहुत इजी है इसे बनाना यह देखिए कितना आसानी से बन रहा है जस्ट आपको इसे घुमाना है और आपकी छोटी-छोटी फ्लॉवर्स बन जाएंगे जो दिखने में केक की खूबसूर्ती को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं तो ज़्यादा इस पर डिजाइनिंग देने की बिल्कुल ज़रुवरत नहीं है जस्ट आपको हमने इस पर फ्लॉवर्स बनाए और इस पर हम किनारों पर यानि इदम नीचे इस पर फ्रिल कर डिजाइन दे देते हैं तो इस तरह से जो लेस वाले डिजाइन आएगा ना केक दिखने में बहुत ही सुन्दर दिखेगा और बड़ा भी दिखेगा तो यह हमने फ्रिल वाला डिजाइन दे दिया नीचे अब इसे कंट्रास देने के लिए हम इस पर चैरीज लगा देते हैं जो इसका जो लुक है वो बहुत ही इन्हेंस करेगी तो अगर आपके पास चैरीज हैं तो आप ज़रूर लगाएं दिखने में केक बहुत अच्छा दिखता है और यह लिजे हमारा वाइट फॉरेस्ट केक बिलकुल तेयार है केक जब आपका तयार हो जाए आप इसे एक दो घंटा के लिए फ्रिज में रग दें ताकि यह सेट हो जाए या फिर आप इसे इमीजेटली भी काट सकते हैं मैं याप इसे इमीजेटली कट कर रही हूँ यह देखिए हमारा केक कितना ज्यादा सॉफ्ट बना है कट करने से ही पता चल रहा है और आप इसका अंदर से टेक्शर देखिए आप इसे चाहें तो पेस्ट्री की तरह कट कर सकते हैं तो आपने पूरी वीडियो में देखा कि इस केक को बनाना कितना आसान है बहुत इजी है इस केक को बनाना अब मैं आपको दिखाती हूँ कि यह केक कितना ज्यादा सूपर सॉफ्ट और मॉइस्ड है तो मुझे पूरी में था आपको आज की ये वाइट फोरेस्ट केक की रेसेपी जरूर पसंद आई होगी रेसेपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल से जोड़े राने के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें